सो हेलो दोस्तों welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, सबसे पहले दोस्तों सॉरी बोलना चाहूँगी आप सभी को, क्योंकि मैं दो तीन दिन से चैनल पे अपने एक्टिव नहीं, दो तीन दिन से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही हूँ। और दोस्तों वीडियो अपलोड क्यों नहीं कर पा रही हूँ वो भी आज की इस वीडियो में बताऊंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थंबनेल एंड टाइटल देखे तो आप लोग को पता लग ही गया होगा कि आज की इस वीडियो में आप लोग को शेयर करूँगी, आप सबसे शेयर करूँगी कि रोज़ वीडियो अपलोड करने से क्या होता है और क्या हमें सच में डेली वीडियो अपलोड करना चाहिए या फिर वीक में दो तीन वीडियो अपलोड करना चाहिए, और वीक में दो तीन वीडियो अपलोड करने से क्या होता है, मतलब डेली वीडियो अपलोड करने से हमारे चैनल पे क्या फर्क पड़ता है, यही आज के इस वीडियो में बताऊंगी। तो दोस्तों वीडियो आप जो है किस भी कैटेगरी का आप वीडियो बनाते हो, किस भी कैटेगरी का आपका चैनल है, ये मायने नहीं रखता, लेकिन आपका अगर टेक चैनल नहीं है, आपका किस भी कैटेगरी का चैनल है, तो आज की वीडियो आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर वॉच करना, क्योंकि आज की वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया है तो क्या करो यार, वीडियो को लाइक कर ही सकते हो। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगा, यूजफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल प्रेस कर लीजिएगा। सो चलिए यहाँ से हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोग को एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। यहाँ पर मैं कुछ दिन हुआ है मेरे मोहल्ले में एक न्यू शॉप ओपन हुआ है। ओके, तो न्यू शॉप ओपन हुआ है तो पहले हम लोग जहाँ से सामान लेते थे, दोस्तों ये हमेशा होता है, मतलब सबके साथ यही होता है, जहाँ से पहले हम सामान लेते थे, चाहे वो न्यू शॉप जितना मर्जी अच्छा हो जाए, लेकिन हम लोग जहाँ से सामान लेते हैं वहीं से सामान हम लोग को लेना पड़ता है। लेकिन क्या हुआ कल परसों ना वो शॉप जहाँ से हम लोग सामान लेते, किराने का दुका, दुकान था जहाँ से हम लोग सामान लेते थे, दूध वगैरह या जो भी घर का राशन पानी कमी हो जाता है, हम लोग वो सामान लेते, तो वो दुकान ना अंकल लेट ओपन किए थे क्योंकि वो कहीं गए हुए थे या फिर उनका तबीयत वगैरह ख़राब था, इतना तो मैं नहीं बता सकती थी क्योंकि इतना मैंने उनसे पूछा भी नहीं था। ओके, तो उनका शॉप जो है बंद था और न्यू शॉप जो ओपन हुआ हाल फिलहाल में, तो मैं, मुझे वो सामान का बहुत ही ज़्यादा हमारे घर में ज़रूरत था, तो मैंने सोचा क्यों ना ये न्यू शॉप से लेते हैं और ये न्यू शॉप पे देखते हैं कि मतलब कि एमआरपी उसका एक ही होता है, मतलब जो हम पहले की दुकान से लेते थे वो जो है सस्ता देता है या महंगा देता है और उनका क्वालिटी कैसा होता है। तो मैं न्यू शॉप पे गई और सबसे पहले मैंने उनसे पूछा, मैं उनको हमेशा नोटिस करती थी कुछ दिनों से, वो जो है सबसे मोहल्ले में जो सबसे पहले दुकान अपना जो शॉप ओपन कर लेते थे। तो मैंने आपसे उनसे पूछा, पहले तो मैंने उनसे सामान ले लिया और उनका सामान क्वालिटी से बेस्ट था और उनका सामान भी थोड़ा सस्ता था। तो मैंने उनसे पूछा यहाँ पर इतने हमारे मोहल्ले में ये सामान तो इतने के देते हो वो वाले अंकल, लेकिन आप सस्ता क्यों देते हो? तो उन्होंने एक रीज़न जो बताया दोस्तों, कमाल की रीज़न है, मतलब आप लोग सुनोगे ना तो आप लोग को एक मोटिवेशन मिलेगा कि अंकल कितना अच्छा बात बोल गए। सो मैं क्या वो बोले वो भी मैं आप लोग को बताऊंगी, लेकिन उनका सबसे पहले वो दुकान सबसे जल्दी क्यों खोलते हैं, सबसे पहले मैं आप लोग को वो बता देती हूँ। उन्होंने दोस्तों ये कहा मेरे से कि बेटा मैं सबसे पहले शॉप इसलिए ओपन करता हूँ, जैसे देखो आज जो उन अंकल का जो दुकान बंद है, आप जो हमेशा मैं आप लोग को देखता हूँ आप हमेशा उसी शॉप से दुकान उसी शॉप से जो सामान लेते हो, लेकिन आज आप मेरे शॉप पर क्यों आए? क्योंकि उनका शॉप जो है बंद था। ऐसे कई लोग होते हैं जो उस दुकान में वो सामान नहीं मिलता है, फिर मेरा दुकान यहाँ पे खुला हुआ है, मेरा शॉप यहाँ पे खुला हुआ है, तो क्या पता वो सामान मेरे दुकान में मिल जाए तो क्या पता वो ग्राहक मेरे दुकान पे आ जाए। तो इससे हुआ ना, मतलब इससे हुआ कि मेरा वो सामान क्या पता वही सामान उसको उस दुकान में ना मिले और मेरे दुकान में मिले, तो इससे उनका जो है ग्राहक भी बन जाएगा और उनका वो जो है मुझे कम रेट में दिए तो क्या पता उसको भी वो अंकल कम रेट में दे वही सामान और क्वालिटी भी बेस्ट, तो क्या पता वो भी उनका ग्राहक बन जाए। तो फर्स्ट रीजन तो उनका जो है दुकान सबसे जल्दी खोलने का ये हो गया, और उन्होंने रेट इसलिए कम दिया क्योंकि उनका ग्राहक जो मतलब कि जल्दी बने, मतलब कि मान लो उन्होंने कहा कि हंड्रेड परसेंट लोग इस मोहल्ले का उस दुकान पे जाते हैं, लेकिन लेकिन यहाँ पे कुछ तो लोग मेरे दुकान पे आएंगे और उनको जो मैं उनसे अच्छा क्वालिटी और वही क्वालिटी में रेट कम दूं तो क्यों ना ग्राहक मेरे भी ग्राहक उनका ग्राहक मेरे दुकान से इससे सामान ले जाए और उनका ग्राहक वो जो है वो दुकान छोड़ के मेरे दुकान से सामान ले और मेरा ग्राहक बन जाए। सो दोस्तों उस अंकल से मुझे एक सीख जो है मिली कि मतलब कि डेली दुकान ओपन करने से क्या होता है। और दोस्तों मान लो यहाँ पर कैटेगरी भले ही अलग हो लेकिन यहाँ का हर एक चीज़ का लाइन एक ही होता है। यूट्यूब पे भी हमें रोज़ वीडियो अपलोड करने से क्या होता है कि हमारे यहाँ पे सब्सक्राइबर इंक्रीज होते हैं, सब्सक्राइबर एक्टिव सब्सक्राइबर मिलते हैं, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर को पता है कि हम जो डेली वीडियो अपलोड करते हैं जिसके कारण वो जो है हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को एग्जाम्पल ये मैंने इसलिए बताया ताकि आप लोगों को यहाँ पे कुछ सीखने को मिले उस अंकल से जिनका कहानी मैंने आप लोग को बताया कि डेली अपलोड करने से क्या होता है। अगर आप किसी और के सब्सक्राइबर हो और वो जो अभी तक कोई यूट्यूब का ही न्यू अपडेट आया और वो जो अपने चैनल वीडियो अपलोड नहीं कर पाते हो और मैं जो है वीडियो अपलोड इस टॉपिक पर कर देती हूँ, आपको कोई प्रॉब्लम होगा उस चैनल पर आप लोग को वीडियो नहीं मिलती है, मेरे चैनल पर मिल जाती है, तो आप जो क्या करो मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो आप भले किसी और के सब्सक्राइबर, भले आप जो हमारे कैटेगरी के जो मनोज सर होते हैं जिनका वीडियो सबसे अच्छा सबसे अच्छा व्यूज भी जाता है और सबसे अच्छा जो है सब्सक्राइबर है, तो अगर आप उनके भी सब्सक्राइबर तो फिर भी आपको मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा, आपको मेरा अपडेट अच्छा लगेगा, तो आप मेरे वीडियो को भी लाइक करोगे और आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करोगे। तो इससे दोस्तों क्या होता है, डेली वीडियो अपलोड करने से क्या होता है, हमारे सब्सक्राइबर इंक्रीज होते हैं और हमें एक्टिव सब्सक्राइबर मिलते हैं। सो दोस्तों आप लोग को क्या करनी है, चाहे जो भी आप लोग के पास प्रॉब्लम हो, मुझे भी पता है, मैं मेरे घर में भी अभी कुछ प्रॉब्लम चल रही है और क्या प्रॉब्लम चल रही है मैंने जो है कुछ दिन पहले कम्युनिटी पोस्ट कर दिया था, तो आप लोग चाहे तो कम्युनिटी पोस्ट जो है चेक भी कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या हुआ था दोस्तों, मेरे घर में भी प्रॉब्लम जिसके कारण मैं यूट्यूब वीडियो नहीं अपलोड कर पा रही हूँ, नहीं शूट कर पा रही हूँ और कुछ गर्मी भी हो रही है, तो मैं जहाँ पर ऊपर वीडियो शूट करती हूँ जिसके कारण मेरा हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। और अभी यहाँ पर गर्मी इतनी ज़्यादा पड़ रही है कि मतलब कि ऊपर वीडियो बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। और दोस्तों जिस रूम में मैं वीडियो बनाती हूँ उस रूम में छत नहीं है, आप लोग चाहे तो आप मेरा सेटअप टूर वीडियो भी देख सकते हो। मैं यहाँ पर आप लोग को आई बटन में जो है मेरा सेटअप टूर वीडियो मिल जाएगा, तो आप लोग चाहे तो उस वीडियो को भी चेक कर सकते हो कि मैं जिस रूम में वीडियो बनाती हूँ उस रूम में छत वगैरह नहीं है, इन्वेस्टर रखा गया है, तो आप लोग समझ सकते हो कि ऊपर इन्वेस्टर रखा वाला रूम में कितना ज़्यादा गर्मी हो सकता है। तो इसलिए कभी कभी मन नहीं करता रहता वीडियो बनाने, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों व्यूज़ यहाँ पर अचानक से मेरे चैनल पर पहले से भी कम था, लेकिन पहले से भी बहुत ज़्यादा मेरे चैनल पे जो व्यूज़ कम हो गए हैं, जिसके कारण वीडियो बनाने का मन नहीं करता, बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट हो जाती हूँ। दोस्तों मुझे पता है व्यूज़ नहीं आता रहता है तो हम लोग जहाँ पर डिमोटिवेट हो जाते हैं, लेकिन आप लोग को क्या करनी है, बहुत ज़्यादा मजबूरी होती है, लेकिन आप लोग को फिर भी मजबूरी का सामना करना है। आप लोग को डेली अपने चैनल पर जो है वीडियो अपलोड करना है। और सबसे पहले दोस्तों जो भी ट्रेंडिंग वीडियो होती है, जो भी सर्चटेबल वीडियो होती है, और जैसे कि अपडेट कोई आता है तो उस टॉपिक पे जल्दी आप लोग वीडियो कवर करने की कोशिश करो, उस टॉपिक पे जल्दी आप लोग वीडियो बनाने की कोशिश करो, जल्दी से जल्दी अपने चैनल पे जो है अपलोड करने की कोशिश करो, जिसके कि जिसके भी सब्सक्राइबर हो, लेकिन आपका वीडियो उसको दिख जाता है तो वो आपके चैनल को जो है सब्सक्राइब भी करेंगे, आपका वीडियो भी देखेंगे। तो आप लोग क्या करो, आप लोग हमेशा जो है डेली वीडियो पहले सबसे पहले आप लोग जो अगर आपका न्यू चैनल है तो आप लोग जो डेली वीडियो अपलोड करो, सर्च टेबल वीडियो पे जो है कोशिश करो कि हम सर्च टेबल टॉपिक पे वीडियो बनाएं, जिसके कारण आपका जल्दी से जल्दी जो है सब्सक्राइबर भी इंक्रीज होंगे, चैनल भी ग्रो होगा। तो आप लोग comment करके जरूर बताइएगा आप लोग को वीडियो कैसा लगा। I hope कि आप सबके लिए ये वीडियो यूजफुल रही होगी। वीडियो यूजफुल रही, अच्छी लगी तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिएगा। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ्रेंड्स टेक केयर, बाय।